दोस्तों आस्टेलिया को 580-20 मुकाबले में हराने के लिए कप्तान सूर कुमार यादम ने दो खिलारियों की वापसी करा दी है टीम इंडिया में जिनकी डर से आस्टेलिया के खिलारी थर थर कापनी लग चुकी हैं और आस्टेलिया ने पहले ही हार मान ली है दोस्तो आप भी देखना चाहतू आखरकार ये दो खतरना खिलारी कौन है इस वीडियो को एक लैक करिए चेनल को सब्सक्राइब करिए बड़ा का न दबाईए और लुटी पेकेसन पे क्लिक करना बलकुर न भूलें दोस्तो इंडिया उस्टिला के 20 में 5 मैचों की T20 सिरीज का आगाज हुआ जिसका पहला T20 मुकावला भारत्य टीम ने दो विक्र से जीता तो वहीं दूसरा T20 मुकावला टीम इंडिया ने 44 रण के बढ़ंतर से जीत लिया मार दोस्तो बद किस्मती से भारत्य टीम को 30 से T20 में उस्टिला एक खिलाब हार का सामना करना पड़ा मार दोस्तो चोथा T20 मुकावला फिर भारत्य टीम ने 20 रण के बढ़ंतर से जीत लिया दोस्तो इसी जीत के साथ पांच मैचों की T20 सीरीज पे तीन एक से कबजा कर लिया और आज दोस्तो आखिर पांचवर T20 मुकावला तीन दिसम्बर को बैंगलोर के मैदान पे स्टार्ट होने वाला है उससे पहले टीम मीडिया में बड़े बदराव हो चुकी है दोस्तो आज आपको जीत सर्मा बहार बैठते हों नजराएंगे विक्किट कीपनिंग नहीं करेंगे आज आपको इससन के सन ओपनिंग करते नजराएंगे गायकवाल के साथ तो वहीं गयनतवाजी में आवेश खान बहार जा सकते हैं आवेस खान की जगे पे सुरुकुमार यादव सिवम दोवे को मौका दे सकते हैं